हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज 3 मई है, तो 3 मई के current affairs के क्विज हम करने वाले हैं। तो आपको एक और चीज़ बता दूं कि बंगाल के जो चुनाव हैं उसके रिजल्ट आ चुके हैं। बंगाल में <clears throat> Trinamool Congress की वापसी हुई है। ममता बनर्जी वापस सीएम बनने के लिए यहाँ पे तैयार हो चुकी हैं, जीत चुकी हैं भारी बहुमत के साथ में। टीएमसी जो है वापस बंगाल में आई है। क्वेश्चन यहाँ पे, राज्य सरकारों के लिए एसआईआई मतलब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का जो नया टीका, नया से मतलब ये कि जो 18 प्लस वालों के लिए जो जो प्लान बनाया जा रहा है उसकी बात करी जा रही है कि मूल्य क्या रखा गया है। ऑप्शन है आपका दो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, तीन सौ रुपये या फिर तीन सौ पचास रुपये। चलिए इसका आंसर दीजिए। राज्य सरकारों के लिए S I I serum institute of India का जो टीका है 80 प्लस वालों के लिए, आपको बता दूं कि 80 प्लस की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, 80 प्लस वालों के लिए मूल्य क्या रखा गया है राज्य सरकारों के लिए। इसका क्वेश्चन का आप आंसर मुझे कमेंट में दीजिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने पीएम केयर फंड के तहत कितने पोर्टेबल ऑक्सीजन कंस्ट्रेंट्स की खरीद की मंजूरी दी है? Prime Minister Modi has approved the purchase of the how many portable oxygen concentrators under the PM care fund. प्रधानमंत्री राहत कोष के तहत, सॉरी प्रधानमंत्री केयर फंड के तहत कितने ऑक्सीजन कंसंट्रेटर खरीदने की मंजूरी दी है? ऑप्शन है आपके पास पचास हजार, एक लाख, पचहत्तर हजार या फिर अस्सी हजार। चलिए इसका आंसर दीजिए। दोस्तों आपसे निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप इस वीडियो में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, जिससे आपको आने वाले समय में नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो लगातार मिलते रहेंगे। चलिए इसका आंसर है एक लाख। एक लाख ऑक्सीजन पोर्टेबल ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की खरीदने की मंजूरी दी है प्रधानमंत्री केयर फंड के अंतर्गत। <clears throat> प्रधानमंत्री मोदी ने 28 अप्रैल 2021 को पीएम केयर फंड्स के 1 लाख पोर्टेबल ऑक्सीजन कंसंट्रेटर खरीदने की मंजूरी दी। इस फंड के तहत पहले से ही स्वीकृत 713 pressure swing absorbers PSA plant के अतिरिक्त 500 नवीनतम पीएसए ऑक्सीजन प्लांट्स को खरीदने की अनुमति दी गई है। पीएसए प्लांट संयंत्रों की स्थापना और पोर्टेबल ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की खरीदने खरीद से जहां मांग अधिक है वहां पर ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ाने में बहुत ज्यादा मदद मिलने वाली है। राज्यों को एसआईआई, वही जो क्वेश्चन मैंने आपसे स्टार्टिंग में पूछा था, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का जो टीका है 18 प्लस वाला, 18 प्लस वाला जो है उसके लिए क्या मूल्य रखा गया है राज्य सरकारों के लिए? दो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, तीन सौ रुपये या फिर तीन सौ पचास रुपये। चलिए इसका आंसर है तीन सौ रुपये। तीन सौ रुपये का मूल्य रखा गया है, नया मूल्य रखा गया है राज्य सरकारों के लिए। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने 28 अप्रैल 2021 को भारत के विभिन्न राज्यों को अपने कोविशील्ड वैक्सीन की कीमत आठ सौ रुपये प्रति डोज से घटाकर तीन सौ रुपये प्रति डोज कर दी है। भारत के अनेक राज्यों के विरोध और आलोचनाओं के बीच केंद्र सरकार द्वारा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और बायोटेक ने अपने कोविड नाइन्टीन कीमतों को कम करने के आग्रह के बाद यह कदम उठाया गया है। चलिए एक और क्वेश्चन है, हाल ही में चीन ने हाल ही में जिस रोबोट प्रोटोटाइप को लॉन्च किया उसका भार कितना है? चलिए इसका आंसर दीजिए। चीन ने अभी एक रोबोट प्रोटोटाइप को लॉन्च किया है अभी हाल ही में, उसका भार कितना है? What is the weight of the robot prototype that China has just launched? Option आपका अस्सी किलो, सत्तर किलो, तीस किलो या फिर पचास किलो। चलिए इसका आंसर है तीस किलो। तीस किलो का रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया है चाइना ने। चीन ने 27 अप्रैल को 2021 को पृथ्वी की निचली सतह में, निचली कक्षा में एक रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया। शेनझेन स्थित स्थित ओरिजिस स्पेस द्वारा विकसित किया गया तीस किलो का रोबोट भविष्य की तकनीकों का मार्ग प्रशस्त करेगा जो क्षुद्र ग्रहों पर खनन करने में सक्षम होगी। चीन का नियो जीरो वन मलबे को इकट्ठा करने के लिए एक जाल या नेट का उपयोग करेगा और फिर इसे पूरी तरह से अपने इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक प्रपल्शन सिस्टम्स के माध्यम से जला देगा। <clears throat> तो यहाँ का जो इनने जो रोबोट प्रोटोटाइप बनाया इसका मतलब सिर्फ ये है जो क्षुद्र ग्रह हुआ करते हैं, मतलब कहने का मतलब ये हो गया कि अंतरिक्ष में कुछ ऐसे छोटे-छोटे क्षुद्र ग्रह हुआ करते हैं जो घूमते रहते हैं, जिनको हम एस्ट्रॉइड मीट्रॉइड्स भी बोल सकते हैं। वो हमारे भारत सॉरी हमारे अर्थ, अर्थ की तरफ, धरती की तरफ कई बार आते रहते हैं। तो उसके लिए इन्होंने ये बनाया कि ये सब छोटे-छोटे जो मलबे रहेंगे उन सभी को इकट्ठा करेगा, इकट्ठा करने के बाद उनको एक जाली में इकट्ठा करके उसको इलेक्ट्रॉनिक प्रपल्शन के थ्रू जला देगा और उसको समाप्त कर देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Chandler good governance index, Chandler's good government index C G G I 2021 पर भारत की रैंकिंग क्या है? What is the India's rank on the Chandler's good government index C G G I 2021? चौवनवा, संतावनवा, छत्तीसवा या फिर उनचासवा? चलिए इसका आंसर दीजिए। Chandler good government index C G G I 2021 का भारत में क्या रैंकिंग है? चलिए इसका आंसर है उनचासवा। उनचासवें नंबर पे भारत है। विश्व स्तर की सरकारी क्षमता और परिणामों के मामले में 104 देशों के Chandler good government index C G G I 2021 में भारत को उनचासवीं रैंक हासिल हुई है। भारत का सूचकांक स्कोर 0.516 था। इस इंडेक्स में कुल 0.8848 अंक लेकर फिनलैंड पहले स्थान पर है और इसके बाद क्रमशः स्विट्जरलैंड, सिंगापुर, नीदरलैंड और डेनमार्क के नाम टॉप फाइव देशों में शामिल हैं। चलिए यहाँ पे पांच देशों के टॉप फाइव देशों के नाम हमको यहाँ पे मिल चुके हैं और भारत की स्थिति यहाँ पे कितनी है? उनचासवें नंबर पे हम अभी है। एक नंबर पे कौन है? फिनलैंड।
चांडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स जारी करने वाला चांडलर इंस्टीट्यूट ऑफ गवर्नमेंट का मुख्यालय जो है वो सिंगापुर में है। <clears throat> रिलायंस फाउंडेशन किस शहर में एक हज़ार बेड की कोविड देखभाल सुविधा स्थापित करेगा? Reliance Foundation will set up the hundred bed Covid care facility in which city? Jamnagar, Porbandar, Pune या फिर नागपुर? चलिए इसका आंसर दीजिए। रिलायंस फाउंडेशन किस शहर में एक हज़ार बेड की कोविड देखभाल सुविधा जो है स्थापित करने की बात यहाँ पे कर रहा है? चलिए इसका आंसर है जामनगर। जामनगर में एक हज़ार बेड की स्थापना करी जाएगी रिलायंस फाउंडेशन की तरफ से। एक हज़ार बिस्तर वाली कोविड देखभाल सुविधा, जिसको कोविड केयर हॉस्पिटल भी बोल सकते हैं। ये सभी सेवाएं नागरिकों को मुफ्त में उपलब्ध कराई जाएंगी और उन सुविधाओं को स्थापित करने के साथ इनके संचालन की पूरी लागत जो है वो रिलायंस द्वारा वहन की जाएगी। इन कोविड केयर सुविधाओं में जामनगर, द्वारका, खंबालिया, पोरबंदर और सौराष्ट्र के अन्य क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को राहत मिलने की उम्मीद भी जताई जा रही है। किस देश ने एक सप्ताह के भीतर भारत में एक बड़ा ऑक्सीजन संयंत्र भेजने की योजना बनाई है? Which country plans to send a large oxygen plant in India within a week? Canada, Germany, Switzerland या फिर इटली? किस देश ने एक सप्ताह के भीतर भारत में एक बड़ा ऑक्सीजन संयंत्र भेजने की योजना बनाई है? चलिए इसका आंसर है जर्मनी। जर्मनी ने बनाई है। इन दोनों भारत में कोविड नाइन्टीन की दूसरी जानलेवा लहर जो चल रही है उसको देखते हुए भारत के लाखों लोग कोविड नाइन्टीन के कारण ऑक्सीजन की भारी कमी से जूझ रहे हैं और कई कोविड रोगी ऑक्सीजन न मिलने के कारण मौत का शिकार बन रहे हैं। तब ऐसे कठिन समय में जर्मनी जर्मनी लगभग एक सप्ताह में ही भारत में एक बड़े ऑक्सीजन उत्पादन संयंत्र को भेजने की तैयारी में लग चुका है। भारत में जर्मनी के राजदूत वॉल्टर ने वॉल्टर जे लिंडनर ने इस बारे में 28 अप्रैल 2021 को सूचित किया। ये ऑक्सीजन संयंत्र काफी लोगों को ऑक्सीजन प्रदान करने की क्षमता सहित संचालित होगा। टाइम पत्रिका 2021 की 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों की सूची में किस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म को शामिल किया गया है? Which e learning platform has been included in the Time magazine of list 100 most influential companies of the 2021? Edukart, Unacademy, Toppr या फिर बायजूस? चलिए इसका आंसर दीजिए। चलिए इसका आंसर है बायजूस। दो भारतीय फर्मों रिलायंस के जियो प्लेटफॉर्म्स और ई लर्निंग स्टार्टअप बायजूस को टाइम पत्रिका की वर्ष 2021 की सबसे 100 सबसे प्रभावशाली कंपनी की सूची में शामिल किया गया है। बायजूस कंपनी को डिस्क्राइबर कैटेगरी सॉरी सब्सक्राइबर्स कैटेगरी में और जियो प्लेटफॉर्म को इनोवेटर्स कैटेगरी में सूचीबद्ध किया गया है। चीन ने एक अंतरिक्ष खनन स्टार्टअप ने किस तारीख को पृथ्वी की निचली कक्षा में एक प्रोटोटाइप लॉन्च किया? चलिए, जो अभी स्टार्टिंग में क्वेश्चन पूछा गया था कि चीन ने एक रोबोट प्रोटोटाइप जो है लॉन्च किया था तीस केजी का, थर्टी केजी का किया था, तो उस उसके बारे में बात करी जा रही है कि किस तारीख को ये लॉन्च करा है।
On what days space mining uh, startup from the China launch a robot prototype in the Earth's lower orbit? 27 अप्रैल, 22 अप्रैल, 20 अप्रैल या फिर इनमें से कोई भी डेट में नहीं। चलिए इसका आंसर है 27 अप्रैल। 27 अप्रैल को लॉन्च किया 2021 को। चीन ने एक अंतरिक्ष खनन स्टार्टअप में 27 अप्रैल 2021 को पृथ्वी की निचली कक्षा में एक रोबोट प्रोटोटाइप जो है वो लॉन्च किया है, जो एक बड़े नेट या जाल के साथ अंतरिक्ष यानों द्वारा छोड़े गए मलबे या कचरे को हटा सकता है। इस N E O zero one को चीन के लॉन्ग मार्च 7, चलिए यहाँ पे रॉकेट का नाम है लॉन्ग मार्च 7 पर अन्य उपग्रहों के साथ लॉन्च किया गया था। ये छोटे आकाशीय पिंडों का निरीक्षण करने के लिए भी अंतरिक्ष के दूरस्थ स्थानों पर पहुंच जाएगा। बार्सिलोना ओपन क्ले कोर्ट में किस खिलाड़ी ने अपने करियर का 12वां बार्सिलोना ओपन खिताब जीता है? Which player has won the twelfth Barcelona Open title of the of his career at the Barcelona Open clay court? Roger Federer, Stefanos Tsitsipas, Rafael Nadal या फिर इनमें से कोई भी नहीं। चलिए इसका आंसर है राफेल नडाल। हमेशा की तरह राफेल नडाल जो है वो एक नंबर बने रहते हैं। राफेल नडाल ने अड़सठवें बार्सिलोना ओपन बैंको सैम्बाडेट टूर्नामेंट के फाइनल में स्टेफानोस सिटसिपास को 6-4, 6-7 और 7-5 से हराया। क्ले कोर्ट में इस जीत के साथ राफेल नडाल ने अपने करियर का 12वां बार्सिलोना ओपन खिताब और वर्ष 2021 का अपना पहला खिताब जीता। यह मैच 3 घंटे 38 मिनट तक चला। एटीपी का 2021 का सबसे लंबा मैच ये माना जाता है। दोस्तों ये तो हमने देख लिए 3 मई के current affairs के क्विज के लिए। आशा करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारी, क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। अगर प्लीज़ अच्छे लगे तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और लाइक जरूर करिए अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो। Thank you.